हेलो गाईस तो इस वी शूड़ए में हम देखेंगे कत्या के स्टार्ट मेनू में किसी वी वर्कमेंट के लिए शॉट्कट की कैसे सेट करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने part design के workbench के लिए control plus one का shortcut की set किया हुआ है तो यह shortcut की set करने के लिए सबसे पहले मैं जाता हूँ, tools में, उसके अंदर customize इसमें start menu, जहाँ पर आप देख सकते हो, available और favorite ऐसे दो box हमें दीख रहे है तो यहाँ पर मैंने part design के लिए अल्रेडी shortcut की create किया हुआ है तो अब मैं आपे assembly design को select करता हूँ, उसे favorite मैं add करता हूँ और इस workbench के लिए accelerator में shortcut की provide करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो, control plus two और इसे close करता हूँ तो जैसे मैं आपे keyboard पे control plus one प्रेस करता हूँ वर्क बेंच directly open होता है तो हमने यहाँ पर assembly design के लिए control plus two का shortcut की create किया हुआ है तो यहाँ पर मैं control plus two प्रेस करता हूँ और आप देख सकते हो, यह assembly design का workbench तो इस तरह से हम किसी वह workbench के लिए shortcut की create कर सकते है तो यहाँ पर मैं sketcher के लिए shortcut की create करता हूँ तो यहाँ पर आप start menu में देख सकते हो workbench और उसके shortcut की तो इस वड़े में इतना ही वड़े रिखने के लिए thank you